Welcome to Care4Studies. तो आज हम पढ़ेंगे Unit-1 Number System की एक्सरसाइज नंबर 1.5 का Question 4 जो कि Page number 24 पर दिया हुआ है। तो स्टार्ट करते हैं। Represent under root 9.3 on the number line. तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इस टाइप का एक क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर दिया होता है। तो नंबर आपको कुछ भी दिया जा सकता है, ज़रूरी नहीं है कि आपको अंडर रूट 9.3 ही आए, आपको अंडर रूट 3.5, अंडर रूट 4.9 कुछ भी आ सकता है। तो स्टार्ट करते हैं कि हम इसे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे नंबर लाइन के ऊपर। तो सबसे पहला step, construct A B which is equal to 9.3 units. तो सबसे पहले जितना भी आपको दिया होता है, यहाँ पर जैसे मुझे दिया है, मुझे अंडर रूट 9.3 नंबर लाइन पर मार्क करना है या रिप्रेजेंट करना है। तो जितना भी नंबर दिया है मैं उतने यूनिट की लाइन स्केल यूज करके अपने पेपर पर ड्रॉ कर लूंगी। तो सबसे पहले हमने 9.3 यूनिट की लाइन कंस्ट्रक्ट कर दी और उसे नाम मैंने दे दिया ए बी। अब सेकंड स्टेप क्या होगा? सेकंड स्टेप में हम बी पॉइंट से स्टार्ट करेंगे और एक यूनिट और आगे लाइन हम ड्रॉ कर देंगे और क्या नाम देंगे उसे? उसे हम नाम देंगे C. So from B mark a distance of 1 unit and mark the new point as C. तो नए पॉइंट को आपने नाम दे दिया सी। अब नेक्स्ट क्या करोगे आप? Draw perpendicular bisector of AC to find the mid point of AC, mark that point as O. अब हमें क्या करना है, ये जो AC लाइन है हमें उसका मिड पॉइंट निकालना है, बिल्कुल सेंटर पॉइंट निकालना है। तो वो निकालने के लिए क्या करते हैं हम, तो सेंटर पॉइंट अगर हमें निकालना है तो हम परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना देंगे AC का। अब परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कैसे बनाते हैं, तो देखिए आप कंपास लो, कंपास को रखो पहले पॉइंट ए पर। अब पॉइंट ए पर आपने कंपास रखा, अब AC लाइन की जितनी लेंथ है तो आप अपने कंपास को खोलो more than half of its length. तो मोर देन हाफ आप खोल के एक आर्क ऊपर की तरफ लगाओ और एक आर्क नीचे की तरफ लगाओ। अब ऐसे ही आप क्या करो, अब आप अपना कंपास बिल्कुल शिफ्ट मत करो, बिल्कुल उसे आप चेंज नहीं करोगे, जितना वो खुला हुआ है उतना ही अब आप सी पॉइंट पर रखो और एज इट इज अब आप एक ऊपर की तरफ आर्क बनाओ और एक नीचे की तरफ आर्क बनाओ। अब जब आप सारी आर्क बना लोगे तो कुछ इस तरह आपका डायग्राम दिखेगा। अब दोनों आर्क को आप ज्वाइन कर दो बाय यूजिंग अ लाइन। अब जैसे ही आपने लाइन से ये ज्वाइन करा तो आपको सेंटर पॉइंट मिल जाएगा। कहाँ? ये डॉटेड लाइन जो आप देख रहे हो, ये एसी को जहाँ भी मिलेगी, जहाँ भी इंटरसेक्ट करेगी, वही पॉइंट होगा एसी का मिड पॉइंट। तो उस मिड पॉइंट को मैंने नेम दे दिया ओ। तो अब ये जो ओ है ये मिड पॉइंट है एसी का। अब नेक्स्ट क्या करना है हमें, taking O as centre and OC as radius draw a semi circle. तो जो हमारा सेंटर पॉइंट है ओ, वहां पर हमने कंपास रखा और ओसी को मैंने रेडियस लेट करा, तो मतलब ओ पर कंपास का एक पॉइंट रखकर और जो दूसरा पॉइंट है कंपास का वो मैंने ओसी जितना खोल लिया और एक सेमी सर्कल बना दिया। अब नेक्स्ट क्या करूंगी मैं, draw a line perpendicular to AC passing through B and intersecting the semi circle at D. तो अब आप क्या करो, अब आपको एक लाइन बनानी है जो एसी के तो परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री पर है और वो पास कर रही है बी से। तो ये मैंने लाइन बनाई है BD। अब कैसे बनाई है ये, ये आप चाहो तो आप कंपास का यूज करके भी बना सकते हो, 90 डिग्री एंगल सबको बनाना आता है, या फिर आप प्रोटेक्टर का भी यूज कर सकते हो। अब क्या करो, BD लाइन आप देखो कहाँ पर ज्वाइन कर रही है वो सेमी सर्कल से, तो जिस भी पॉइंट पर वो ज्वाइन कर रही है सेमी सर्कल से हम उसे नाम दे देंगे BD। और ये जो BD है यही है हमारा अंडर रूट 9.3। मतलब आपको जो भी नंबर आपको नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना था तो वो इक्वल होगा इसी लाइन BD के। अब नेक्स्ट क्या करेंगे हम, taking B as centre and BD as radius draw an arc to intersect the number line at E। अब आपको क्या करना है, ये BD आपने लाइन ड्रॉ करी थी, अब आप क्या करो, B पर B को आप सेंटर लेट करो और BD जितना कंपास खोल लो और एक आर्क बना लो, और आर्क को ये जो नंबर लाइन है ये इंटरसेक्ट करनी चाहिए। अब नंबर लाइन मैंने कहाँ से स्टार्ट करी, देखो मैंने ये जो ए सी लाइन थी इसको आगे तक एक्सटेंड कर लिया और जो बी पॉइंट है वो मेरा इनिशियल पॉइंट होगा, स्टार्टिंग पॉइंट होगा, और इसे मैं नंबर लाइन का जो जीरो पॉइंट होता है वो यहाँ लेट कर लूंगी और एक एक यूनिट आगे बढ़ाकर पूरी ये मैंने नंबर लाइन बना दी है। अब अगर आप देखो तो ये आर्क कहाँ मीट कर रही है इस नंबर लाइन को, ये मीट कर रही है ई पॉइंट पर। तो ये जो ई पॉइंट है ये रिप्रेजेंट कर रहा है आपका अंडर रूट 9.3 को। तो जो BD है वो क्या था, आपने रेडियस लिया था और आपने एक आर्क बनाई है, और आर्क कहाँ मीट करी नंबर लाइन को, यहाँ नंबर लाइन को मीट कर रही है वो ई पर। तो BE क्या हुआ, ये जो पूरी आर्क है इसका रेडियस ही तो हुआ BE, तो BD और BE दोनों बराबर हैं and it will be equal to under root nine point three. तो इस तरह हमने BD को BE के इक्वल करा और बना लिया अंडर रूट 9.3।
और हमने इसी तरह रिप्रेजेंट कर दिया अंडर रूट 9.3 को नंबर लाइन पर। तो ये जो ई पॉइंट आप देख रहे हो यही है हमारा रिक्वायर्ड आंसर। तो E is equal to under root nine point three. So thank you for watching. आज की क्लास के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, इसे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें and hit the bell icon, जिससे हम जब भी एक नई वीडियो डालें तो आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। Thank you. आप अपने डाउट्स, सजेशंस और आपको जिस भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए हमें कमेंट करके बताएं।